Long term portfolio pick episode two में आप लोगों का स्वागत है। यहाँ पर आज हमारा जो पोर्टफोलियो पिक है वो है आईटीसी। आईटीसी यहाँ पर अगर आप देखोगे, एक इसने अपने आप को बहुत एक बहुत बड़ा मल्टी बैगर यहाँ पर साबित ऑलरेडी कर दिया है, क्योंकि ये एक टाइम पे दो सौ रुपये के आसपास था, आज ये पाँच सौ रुपये के आसपास यहाँ पे ट्रैवल कर रहा है। लेकिन इतने अच्छा stock है और अब ये करेक्ट कर रहा है, सब लोगों को पता है। तो इसमें ये डाउट आता है कि सर राइट एंट्री कहाँ पर करें, कहाँ पर कैसे इन्वेस्टमेंट करें। ये सिर्फ एक मेरी स्ट्रेटेजी रहेगी जो मैं आज आप लोगों को यहाँ पर बताऊँगा, क्योंकि हमारा जो पिछला stock था, जो एपिसोड वन आप देख सकते हो, वो था आईआरसीटीसी, वो भी इसमें काफ़ी एक अच्छा रेडार पे है। तो अब यहाँ पे इसको हम एनालाइज करेंगे हर एक टाइम फ्रेम पे, और इसमें हमारी जो राइट एंट्री है, किस, कित कौन से पॉइंट पे हम कितना पैसा यहाँ पे डाल सकते हैं, वो टोटली आपका रहेगा। मेरी जो स्ट्रेटेजी है वो लोग आप यहाँ पे पेपर और पेन से आप नोट कर सकते हो। तो make sure let's target 50 subscriber from this video and target 200 likes. 200 likes का टारगेट लेते हैं। चलिए यहाँ पे शुरू करते हैं। अब सबसे पहले अगर हम वन डे का टाइम फ्रेम यहाँ पे लगा, वन वीक का टाइम फ्रेम लगाएंगे, वन वीक के टाइम फ्रेम पे हम पहले पैटर्न आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं कि एक्चुअल में एंट्री कहाँ पर होती है बुल्स और बायर, बुल्स की और सेलर्स की। ठीक है, सबसे पहले market क्या है, यहाँ पे ये एकदम सस्टेन कर रहा था अपने 340 के आसपास, ऊपर गया, इसने यहाँ पर बेस बनाया। वन वीक के टाइम फ्रेम पे ध्यान से समझिए बेस क्या होता है। तो इसने अपना ये 380 के पास यहाँ पे बेस बनाया एंड then इसने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट दिया, फिर यहाँ पे बेस बनाया 420 के आसपास, और ये अभी अपने बेस के पास ही आ रहा है जो है 440 के आसपास, 440, 420, 380। मतलब आप ये देख लो कि ये जो तीन पॉइंट है जहां पे लोगों ने भर भर के बाय किया है, ये तीन पॉइंट है। तो ये तीन पॉइंट आप अपने रेडार पे रख लीजिएगा। तो अगर जब मुझे कोई इन्वेस्टमेंट करना रहता है तो मैं किस हिसाब से करता हूँ, पहले मैं वन वीक का टाइम फ्रेम लगा लेता हूँ। ये तीन पॉइंट मैंने निकाल लिए, 440, 420 और 380। तो अब इसमें इन्वेस्टमेंट कैसा रहेगा, अगर करंटली market का सिनेरियो देखेंगे और हम पहले इसको वन डे का टाइम फ्रेम पे लगा देते हैं। अब करंट सिनेरियो को देखते हुए market कहाँ पे चल रहा है, market चल रहा है नेगेटिव ट्रेंड में। नेगेटिव ट्रेंड में तो नेगेटिव ट्रेंड की जो स्ट्रेटेजी रहती है इन्वेस्टमेंट की, वो कैसे, किस हिसाब से रहती है, वो रहती है आपको कैसे इन्वेस्ट करना चाहिए, थर्टी, ट्वेंटी और फिफ्टी। थर्टी, ट्वेंटी, फिफ्टी मतलब क्या है कि market ऑलरेडी यहाँ पे गिर रहा है, इवन stocks भी गिर रहा है। तो ये एकदम अभी जो हमने डिस्कशन किया ये अपने एकदम इंपॉर्टेंट सपोर्ट के पास है। तो अगर जैसे ही मेरे पास अगर सौ रुपये हैं तो सौ रुपये में से तीस रुपये मैं यहाँ पर इस पर्टिकुलर पॉइंट पर डालूंगा। ठीक है, दूसरा पॉइंट मेरा क्या रहेगा, 420, क्योंकि market में बाय जो लोग लॉन्ग टर्म होल्डिंग करते हैं ना वो हमेशा बेस का इंतजार करते हैं। ये चीज़ आपको I hope आप लोगों को समझ में आ रही होगी, तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो जो दूसरा बेस है, क्योंकि market यहाँ पे गिर रहा है तो मेरी एक एंट्री हो गई, अगर यहाँ से रिवर्स कर जाता है तो एटलीस्ट मैंने कम से कम तीस रुपये तो इन्वेस्ट किया है थर्टी, ट्वेंटी और फिफ्टी की स्ट्रेटेजी के हिसाब से।
और अगर यहाँ पे आता है तो 20, तो मतलब मेरा जो एवरेज प्राइस है वो कहीं 430 के आसपास यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो मैंने जो पचास रुपये डाले वो मेरे इन्वेस्ट होगा। अब जो तीसरा पॉइंट होगा वो होगा 380, क्योंकि वो अल्टीमेट सपोर्ट है 380। ये कोई एडवाइस नहीं है कि इस stock में इन्वेस्ट करना चाहिए, ये होती है कि आप स्ट्रेटजी, आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो आपका सेल्फ रहेगा। ये कोई याद रखना एडवाइस नहीं कि आपको इस पर्टिकुलर टाइम पे, क्योंकि कोई सा भी stock कितना भी गिर सकता है, कोई सा भी stock कभी भी भाग सकता है, ये किसी के भी हाथ में नहीं होता है। ये चीज़ आप जितना अच्छे से समझ ले समझ आ, बहुत अच्छा है। तो हमेशा जो बड़ा बेस market ने बनाया था वो 380 के पास है। जैसे अभी हम यहाँ पे देख ही लेते हैं, market ने बड़ा जो बेस बनाया है वो आप यहाँ पे देखोगे कि, कि लंबे टाइम तक इसने कंसोलिडेट किया था। तो मेरा जो फेवरेट, अगर मेरा मैक्सिमम अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट कब रहेगा, जब यहाँ से ये जो stock है ये दोबारा निकाल के 380 के ऊपर डालेगा, तो फिर मैं बोलूँगा कि ओके stock ने मुझे दिखा दिया कि मैं ऊपर जा रहा हूँ, तो अब मैं यहाँ पे मेरा और पैसा डालता। तो ये जो होती है ये मेरी स्ट्रेटेजी थी, ठीक है। तो ये था आईटीसी का पूरा कि एक बहुत अच्छा stock है कि इसको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, ये चॉइस आपका रहेगा। लेकिन जो स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट होता है वो इस हिसाब से यहाँ पर होता है। सो I hope आप लोगों को ये वाला वीडियो पसंद आया होगा, तो मेक श्योर वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। मेरे साथ जुड़ना चाहते हो Telegram का लिंक कमेंट पे है, मिलते हैं वहाँ पर, ठीक है। Thank you.